राधे राधे, हरे कृष्णा। कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी परम मंगल में होगे, स्वस्थ होगे, अच्छे होगे। जैसे कि आप सभी को पता है, आज है शरद पूर्णिमा और आज के दिन चाहे आपने व्रत रखा हो या ना रखा हो, लेकिन शरद पूर्णिमा की कथा सुनने मात्र से हमारे कुल की सात पीढ़ियां तर जाती है। तो मैं आज आपको कथा सुना रही हूँ। एक बात ध्यान रखिए कि ये कथा पूरे दिन में आप कभी भी सुन सकते हैं। अगर आपने व्रत करा है तो आप सुबह सुबह भी सुन सकते हैं, दोपहर को भी सुन सकते हैं, रात्रि को भी सुन सकते हैं। अगर आपने व्रत नहीं भी किया है तब भी आप ये कथा सुन सकते हैं। कथा सुनने के लिए आपको करना क्या है, एक लोटा अपने पास रखना है। अगर लोटा भी नहीं रख सकते तो कुछ अक्षत अर्थात कुछ चावल अपने हाथ में अवश्य ले लीजिए और आप, मैं कथा बोल रही हूँ, आप लोग कथा सुनिए। बहुत समय पहले की बात है, प्राचीन काल में एक ब्राह्मण देवता रहा करते थे। वो ब्राह्मण देवता चंपा नदी के पास एक छोटी सी कुटिया बना के रहते थे। कहते हैं उन ब्राह्मण देवता के दो पुत्रियां थी, दोनों की दोनों बहुत ही गुणवान और सुंदर थी। एक का नाम था कमला और एक का नाम था विमला। कमला और विमला दोनों ही पूर्णमासी का व्रत करती थी, लेकिन कमला जो थी वो अपने स्वभाव से बहुत ही ज्यादा चंचल हुआ करती थी। विमला पूर्णमासी का पूरा व्रत करती थी, लेकिन कमला भूख से व्याकुल होकर पूर्णमासी का व्रत अधूरा छोड़ देती थी। एक बार की बात है, ब्राह्मण देवता को उन दोनों की विवाह की चिंता सताने लगी। समय अनुसार उचित वर देखकर दोनों के हाथ पीले कर दिए ब्राह्मण देवता ने। और जब दोनों के हाथ पीले हो गए तो जैसे जैसे समय बीता वैसे ही कमला और विमला के संतान उत्पन्न हुई। लेकिन विधि का विधान देखिए, विमला जो पूर्णमासी का सारा ही व्रत करती थी, उसके लगातार एक के बाद एक, एक के बाद एक सात पुत्रों का जन्म हुआ। लेकिन वही कमला जिसने पूर्णमासी की कथा भी नहीं सुनी थी, पूर्णमासी का व्रत भी अधूरा छोड़ती थी, उसके संतान तो उत्पन्न होती थी, लेकिन संतान उत्पन्न होते के साथ ही उसका देहांत हो जाता था। जैसे ही उसके बच्चे होते थे वैसे ही मर जाते थे। कमला बड़े ही व्याकुल रहने लगी, बड़ी ही परेशान रहने लगी और एक दिन वो ब्राह्मण देवता के पास गई। उसने ब्राह्मण को अपनी कुंडली दिखाई और अपने अपने पति के साथ जाके ब्राह्मण देवता से पूछा, आखिर मेरे कुल का वास क्यों नहीं हो रहा है, मेरे कुल क्यों नहीं बढ़ रहा है, मेरे संतान उत्पन्न होती है वैसे ही उसका देहांत क्यों होता है। ब्राह्मण देवता ने कहा कि तुमने पूर्णमासी का व्रत आधा अधूरा छोड़ दिया था और पूर्णमासी के व्रत की कथा भी नहीं सुनी थी। चलो, पूर्णमासी के व्रत की कथा भी नहीं सुनी थी, आप विधि विधान से शरद पूर्णिमा आने वाली है, इस दिन आप पूर्णमासी का व्रत कीजिए, पति पत्नी दोनों दाम्पत्य पूर्णमासी का व्रत कीजिए और पूर्णमासी की कथा सुनिए। भगवान ने चाहा तो पूर्णमासी मैया ने चाहा आपके आंगन में भी लाला की किलकारियां घूमेंगी। कमला को सुन के बड़ा आनंद आया। पांच दिन बाद पूर्णमासी थी और कमला और उसके पति ने विधि विधान से पूर्णमासी का व्रत किया और चांद को अर्घ दिया और पूर्णमासी की कथा सुनी।
समय बीत के एक समय अनुसार बीतता गया, एक साल हो गई और कमला की गोद भी हरी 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 भरी हो गई और उसके आंगन में भी लाला की किलकारियां घूमने लगी। लेकिन सात दिन के पश्चात लाला का देहांत हो गया, लाला मर गया, कमला का बच्चा मर गया। बड़ी व्याकुल हुई, बहुत रोने लगी। तो उसने सोचा क्यों ना मैं ये सारा दोष विमला पर डाल दूं, क्या पता उसके जो प्रताप है उसके प्रताप से, क्योंकि वो इतनी पूजा पाठ करती है, उसके प्रताप से मेरा पुत्र पुनः जीवित हो जाए। उसने एक तरकीब सोची, उसने विमला को खाने पे बुलाया और कहा कि आज तुम मेरे घर पे खाने पे आमंत्रित हो, क्योंकि मेरे पुत्र हुआ है और मैंने तुम्हें अभी तक खाने पे आमंत्रित नहीं किया। उसने विमला को खाने पे बुलाया और एक पटला जिसे कहते हैं, पटले पे अपने बच्चे की लाश रख दी और विमला को बोला कि तुम इस पटले पे बैठ जाओ। विमला को पता नहीं था कि इस पटले पे उसके बच्चे की लाश रखी हुई है, उसके बच्चे का मृत शरीर रखा हुआ है। विमला का पल्लू उस पटले से छू गया, उस बच्चे उस बच्चे से छू गया और बच्चा किलकारियां मार के रोने लग गया। विमला ने कमला से बोला क्रोधित होके, ये तू मुझसे क्या अनर्थ करा रही थी? अगर मैं इस पटले पे बैठ जाती तो तेरा बच्चा मर जाता, तू मुझे पाप की भागिन बना रही थी, तू मुझे दोषी बना रही थी। कमला ने कहा, बहन मुझे क्षमा करना, मेरा पुत्र तो मरे हुए 48 घंटे से भी ज्यादा हो गया। मैं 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 ये चाहती थी कि क्या पता तेरे प्रताप से मेरा पुत्र जीवित हो जाए, इसलिए मुझे कोई भी विधि नहीं सूझी, तो मैंने ये विधि अपनाई। कमला ने बिमला को जब अपनी सारी बातें बताई तो बिमला ने कमला को माफ कर दिया। दोनों बहनें विधि विधान से एक पूर्णमासी का व्रत करने लगी और पूर्णमासी की कथा श्रवण करने लगी। कहते हैं पूर्णमासी की कथा श्रवण करने मात्र से हमारे कुल की सात पीढ़ियां तर जाती हैं। पूर्णमासी की कथा श्रवण करने मात्र से हमें अश्वमेध यज्ञ का फल प्राप्त होता है। राजा को ये वाली बात पता चली तो राजा ने पूरे नगर में ढंढोरा पिटा दिया कि पूर्णमासी का व्रत जरूर रखना चाहिए। अगर पूर्णमासी का व्रत ना भी रखो तो पूर्णमासी की कथा आप लोगों को अवश्य सुननी चाहिए। आशा करती हूँ कि आज आप लोगों ने भी मेरे YouTube channel के माध्यम से पूर्णमासी की कथा सुनी होगी। अगर पूर्णमासी से संबंधित या फिर शरद पूर्णिमा से संबंधित आपके कोई भी प्रश्न है तो आप मेरी इंस्टाग्राम आईडी डॉक्टर आशु दीदी पे जाके मुझसे पूछ सकते हैं। आशा करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप अपना यूट्यूब चैनल HariBol को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। राधे राधे, हरे कृष्णा।